नमस्कार, आप देख रहे हैं divyahimachaltv और मैं हूं आपके साथ पल्लवी शर्मा। दिन भर की बड़ी खबरों पर नजर डालेंगे इस न्यूज बुलेटिन में। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। आंगनबाड़ी का प्रमोशन कोटा बढ़ा, चार सौ बारह नई ग्राम पंचायतों में नियुक्त होंगे चौकीदार। गलत जानकारी पर डी एफ ओ चुराह सस्पेंड, मामले की होगी कड़ी जांच। सी एंड बी अध्यापक संघ दोफाड़, अनुशासनहीनता रहा बड़ा कारण। himachal कांग्रेस को अक्टूबर में मिलेगा नया अध्यक्ष, सदस्यता अभियान चलेगा। प्रदेश शिक्षक महासंघ ने मुख्यमंत्री को सौंपा ज्ञापन, गुस्से में हैं टीचर्स। अब himachal में क्रशर मटेरियल नहीं खरीदेंगे ठेकेदार, सरकार को हो सकता है करोड़ों का नुकसान। भाजपा विधायक की ललकार, मंडी की जनता सिखाएगी सरकार को सबक। और अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भारतीय मजदूर संघ की बैठक की अध्यक्षता करते हुए ऐलान किया कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से पर्यवेक्षकों की पदोन्नति का कोटा अस्सी प्रतिशत से बढ़ाकर नब्बे प्रतिशत किया जाएगा। उन्होंने अधिकारियों को नवसृजित चार सौ बारह ग्राम पंचायतों में चौकीदारों के पदों को सृजित करने और उन्हें भरने के भी निर्देश दिए। विस्तार से देखिए ये बड़ी खबर।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भारतीय मजदूर संघ की बैठक की अध्यक्षता करते हुए ऐलान किया कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से पर्यवेक्षक की पदोन्नति का कोटा अस्सी प्रतिशत से बढ़ाकर नब्बे प्रतिशत किया जाएगा। उन्होंने अधिकारियों को नवसृजित चार सौ बारह पंचायतों में पंचायत चौकीदारों के पदों को सृजित करने और भरने के निर्देश भी दिए। सचिवालय में भारतीय मजदूर संघ के साथ हुई इस बैठक में सी एम ने कहा कि विशेष तौर पर आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और अन्य स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं ने महामारी के दौरान अपनी सराहनीय सेवाएं दी हैं। उन्होंने कहा कि आगामी वर्ष के बजट में इस बैठक में प्राप्त सुझावों को शामिल करने का भी प्रयास किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश सरकार कामगारों और श्रमिक वर्ग के कल्याण के लिए कृत संकल्प है। उन्होंने कहा कि विभिन्न सरकारी विभागों, बोर्डों और निगमों में करुणामूलक आधार पर रोजगार के मामलों की समीक्षा के लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है। उन्होंने संबंधित विभागों को पंचायत वेटनरी सहायकों के नियमितीकरण के मामलों को सुलझाने के निर्देश दिए।
कुछ दिन पहले हमारी भारतीय मजदूर संघ के सभी प्रमुख साथियों के साथ बैठक हुई थी और बहुत सारे विषय जो कर्मचारियों से संबंधित थे उन विषयों पर चर्चा हुई थी। तो विभागों को हमने उस वक्त भी आदेश दिए थे और समाधान की दृष्टि से जो चीज़ें उसमें की जा सकती है उसमें आप कार्रवाई शुरू करें और उस दिशा में कार्रवाई आगे हुई भी है।
लेकिन उसके साथ उस वक्त हमने एक चीज़ ज़रूर कही थी कि बजट से पहले एक बार और जो महत्वपूर्ण सुझाव हमको आप लोग देना चाहते हैं कर्मचारियों के मुतालिक, तो वो सुझाव हमको दे। आज हमारे छत्तीस एजेंडा आइटम थी, उन पर भारतीय मजदूर संघ के अध्यक्ष राणा जी और उनके साथ पूरी टीम ने सारी डिटेल में चर्चा की है एक एक विभाग से संबंधित, और उसमें हम संभावनाएं तलाश रहे हैं जो जो चीज़ें कर्मचारियों के हित में की जा सकती हैं, मजदूरों के हित में की जा सकती है Himachal Pradesh में। हालांकि मैं इस बात से भी सहमत हूँ, मैंने वाकिफ भी किया सभी साथियों को कि कि कोविड की सिचुएशन के कारण बहुत सारी चीज़ें जो करने की दिशा में हम आगे बढ़ करके सोचते थे उसमें कठिनाइयाँ हैं, लेकिन फिर भी उसके बावजूद हमारा ईमानदार प्रयास रहेगा कर्मचारियों के हित में और हमारे कर्मचारियों के साथ साथ में हमारे जो मजदूर हैं उनके हित में जो है जो भी बेहतर किया जा सकता है वो बेहतर करने की कोशिश करेंगे। ये हमने आज की बैठक में कही है। तो जो सुझाव हमारे पास आए हैं अधिकारियों ने सबने नोट कर लिया है। सब नोट करने के पश्चात जो है उस पर बजट की प्रक्रिया आगे कैसे हो सकती है, क्या किया जा सकता है, जो डूएबल होगा, जो करने के योग्य होगा, उस दिशा में आगे बढ़ेंगे। Thank you.
Divya Himachal presents Godrej number one Miss Himachal twenty twenty-one twenty-two, powered by Arni University.
Namaste. My name is Arushi Thakur and I am the reigning Miss Himachal. आज मुश्किल है पर कल बेहतर होगा, बस तुम उम्मीद मत छोड़ना। पिछले दो साल हम सभी के लिए काफी संघर्ष भरे रहे हैं। इस वैश्विक महामारी ने हमारे जीवन में कई बदलाव लाए हैं। And with the rising cases of COVID nineteen, it is hard to imagine a positive start to your day. Most individuals are juggling with mental stress, anxiety and depression. और मेरा मानना है कि ऐसी मुश्किल की घड़ी में हम सभी को सकारात्मक सोच रखनी चाहिए। अच्छा पढ़िए, अच्छा देखिए, अच्छा सुनिए और सबसे महत्वपूर्ण, अपनी और अपने परिवार की सेहत का खास ख्याल रखिए। मेरे पास आप सभी के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। And the good news is that the time has finally come and we are looking for our next Miss Himachal. बहुत जल्द हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं मिस himachal दो हज़ार इक्कीस बाईस। This could be you. You have the opportunity to empower your dreams and make this coveted title your own. The best is yet to come. Till then, stay tuned with us.
वन मंडल अधिकारी को गलत जानकारी देने के आरोप में अधिकारी को निलंबित कर दिया गया है। यह अधिकारी चंबा जिला के चुराह उपमंडल में तैनात हैं। निलंबन के बाद अधिकारी को मुख्य वन संरक्षक वाइल्ड लाइफ शिमला कार्यालय में भेज दिया गया है।
वन मंडल अधिकारी को गलत जानकारी देने के आरोप में निलंबित कर दिया गया है। यह अधिकारी चंबा जिला के चुराह उपमंडल में तैनात है। निलंबन के बाद अधिकारी को मुख्य वन संरक्षक शिमला कार्यालय में भेज दिया गया है। इस बारे में अतिरिक्त मुख्य सचिव वन निशा सिंह ने आदेश जारी किए हैं। डी एफ ओ कुलदीप सिंह बिना पूर्व सूचना के अपना क्षेत्र नहीं छोड़ पाएंगे। उन पर वन संरक्षण अधिनियम के तहत गलत जानकारी देने का आरोप है। इस बारे में अब वन विभाग पूरे मामले की जांच करेगा और जब तक जांच पूरी नहीं हो जाएगी डी एफ ओ को शिमला में ही ड्यूटी पर रहना होगा। अतिरिक्त मुख्य सचिव की ओर से जारी इस आदेश को तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि गलत जानकारी देने के मामले में डी एफ ओ चुराह की भूमिका की जांच होगी। मामले की जांच पूरी होने के बाद आगामी निर्णय लिया जाएगा।
सी एंड बी अध्यापक संघ अब दो धड़ों में बंट गए हैं। इसमें सी एंड बी शिक्षकों को टी जी टी पदनाम देने का मुद्दा प्रदेश सरकार के समक्ष उठाया गया है, लेकिन कार्यकारिणी के सदस्य एक दूसरे पर मनमर्जी से बयानबाजी कर रहे हैं। सी एंड बी अध्यापक संघ अब दो धड़ों में बंट गए हैं। इनमें सी एंड बी शिक्षकों को टी जी टी पदनाम देने का मुद्दा प्रदेश सरकार के समक्ष उठाया गया है, लेकिन कार्यकारिणी के सदस्य एक दूसरे पर मनमर्जी से बयानबाजी कर रहे हैं। कुछ दिनों पहले कार्यकारिणी के प्रधान दयाराम ठाकुर की तरफ से प्रेस बयान में जारी किया गया था कि प्रदेश एल टी और शास्त्री को टी जी टी को टी जी टी पदनाम दिया जाए, लेकिन दूसरे धड़े में मंडी जिला के अध्यक्ष आचार्य रोशन ने उनके इस बयान का खंडन किया है। उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले पर जिला मंडी कार्यकारिणी की वर्चुअल बैठक हुई है, जिसमें कार्यकारिणी के प्रधान और सचिव ने भाग लिया। बैठक में निर्णय लिया गया है कि वर्तमान में ये दोनों जिला कार्यकारिणी के अहम पदों पर हैं। दयाराम कोषाध्यक्ष हैं और संदीप सकलानी वरिष्ठ उपाध्यक्ष हैं। इन्हें अब अनुशासनहीनता पर संघ से निष्कासित किया गया है। जिला मंडी में उन्नीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को सी एंड बी अध्यापक संघ के चुनाव हुए थे। इसमें दयाराम को कोषाध्यक्ष और संदीप सकलानी को वरिष्ठ उपाध्यक्ष चुना गया था, लेकिन ये मनमर्जी से खुद को कोषाध्यक्ष और प्रधान बनकर बयानबाजी कर रहे हैं। ऐसे में इन्हें अब कार्यकारिणी से छह साल के लिए बर्खास्त कर दिया गया है। कांग्रेस के नए अध्यक्ष की ताजपोशी अक्टूबर माह तक होगी। चुनाव से पहले कांग्रेस पूरे प्रदेश में सदस्यता अभियान चलाएगी। ये अभियान मार्च तक चलेगा। himachal में संगठन चुनाव की प्रभारी बनाई गई पूर्व सांसद दीपा दास मुंशी ने शिमला में पत्रकारों के समक्ष इसका खुलासा किया है। उन्होंने कहा, सदस्यता अभियान में ज्यादा से ज्यादा कार्यकर्ताओं को अपने साथ जोड़ने का लक्ष्य रहेगा।
कांग्रेस के नए अध्यक्ष की ताजपोशी अक्टूबर माह तक होगी। चुनाव से पहले कांग्रेस पूरे प्रदेश में सदस्यता अभियान चलाएगी। ये अभियान मार्च तक चलेगा। himachal में संगठन चुनाव की प्रभारी बनाई गई पूर्व सांसद दीपा दास मुंशी ने शिमला में पत्रकारों के समक्ष इसका खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि सदस्यता अभियान में ज्यादा से ज्यादा कार्यकर्ताओं को अपने साथ जोड़ने का लक्ष्य रहेगा। सभी पदाधिकारी घर घर जाकर सदस्यता अभियान को पूरा करेंगे। पहली बार कांग्रेस सदस्यता अभियान के लिए ऐप का भी सहारा लेगी। ये ऐप बर्फबारी में घिरे क्षेत्रों में सदस्यता अभियान को पहुंचाने में मददगार साबित होगी। इकतीस मार्च तक अभियान का लक्ष्य पूरा कर लिया जाएगा और उसके बाद संगठन चुनाव का दूसरा दौर शुरू होगा। इसमें पहले ब्लॉक, जिला और आखिर में राज्य स्तर पर पदाधिकारियों की घोषणा होगी। उन्होंने कहा कि इन चुनावों में पूरी पारदर्शिता बरती जाएगी और संगठन से जुड़े कार्यकर्ताओं को आगे आने का अवसर मिलेगा।
Himachal Pradesh शिक्षक महासंघ ने शिक्षकों से जुड़ी विभिन्न मांगों पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को ज्ञापन सौंपा। इसमें मांग की गई है कि शिक्षा विभाग में बीस वर्षों से कार्यरत कंप्यूटर शिक्षकों के लिए तर्क संगत नीति विभाग अपने अधीन लेने की कृपा करे। पिछले दस वर्षों से विद्यालयों में सेवाएं दे रहे एस एम सी अध्यापकों की नीति में बदलाव करते हुए क्लास नौ और दस को हटाकर इनकी नौकरी पर लटकी तलवार से छुटकारा दिलाया जाए। Himachal Pradesh शिक्षक महासंघ ने शिक्षकों से जुड़ी विभिन्न मांगों पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को ज्ञापन सौंपा। इसमें मांग की गई है कि शिक्षा विभाग में बीस वर्षों से कार्यरत कंप्यूटर शिक्षकों के लिए तर्क संगत नीति विभाग अपने अधीन लेने की कृपा करें। पिछले दस वर्षों से विद्यालयों में सेवाएं दे रहे एस एम सी अध्यापकों की नीति में बदलाव करते हुए क्लास नौ और दस को हटाकर इसकी नौकरी पर लटकी तलवार से छुटकारा दिलाएं। इससे पूर्व para teacher policy, PAT teacher policy, P T A teacher policy के तहत नियुक्त अध्यापकों की नीति में रेगुलर आने या प्रमोशन पर आने पर उनकी नौकरी खोने का खतरा बरकरार था। बाद में आपके आशीर्वाद से सभी पंद्रह हजार अध्यापक नियमित हो गए। himachal सरकार ने प्रदेश के पैंतालीस हजार शिक्षकों के लिए अंतर जिला ट्रांसफर नीति बनवाई है। Himachal Pradesh शिक्षक महासंघ ने कहा है कि हाल ही में प्रदेश में अनुबंध काल को घटाकर दो वर्ष कर दिया गया है, जिससे प्रदेश में हजारों कर्मचारियों को लाभ हुआ है। अंतर जिला ट्रांसफर हुए शिक्षकों को कई जिलों में, जिसमें मंडी, बिलासपुर, कुल्लू, सिरमौर और सोलन में दो वर्ष पूरे होने के बाद रेगुलर करने से रोक दिया है। प्रदेश के बाकी जिलों में ट्रांसफर हुए शिक्षकों को नियमित कर दिया गया है। ऐसे में उप शिक्षा निदेशकों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए इन्हें नियमित किया जाए। प्रदेश सरकार हर दिन किसी न किसी आंदोलन से घिरी ही नजर आ रही है। अब लोक निर्माण विभाग के ठेकेदारों ने प्रदेश से क्रशर की खरीद न करने की बात कही है। डब्ल्यू और एक्स फार्म पर सख्ती के बाद ये निर्णय लिया गया है। ठेकेदार बाहर से क्रशर मटेरियल की खरीद करते हैं तो इसका नुकसान राज्य सरकार को उठाना पड़ सकता है।
लोक निर्माण विभाग के ठेकेदारों ने प्रदेश से क्रशर की खरीद न करने की बात कही है। डब्ल्यू और एक्स फार्म पर सख्ती के बाद ये निर्णय लिया गया है। ठेकेदार बाहर से क्रशर मटेरियल की खरीद करते हैं तो इसका नुकसान राज्य सरकार को उठाना पड़ सकता है। जी एस टी के माध्यम से राज्य सरकार को हो रही आय खत्म हो जाएगी। इस बारे में ठेकेदार वेलफेयर एसोसिएशन ने सरकार को सीधी चेतावनी दी है। ठेकेदार वेलफेयर एसोसिएशन ने मंगलवार को एक बार फिर मुख्य अभियंता कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। एसोसिएशन के अध्यक्ष सतीश कुमार विज ने कहा कि आगामी दिनों में ठेकेदार सचिवालय का घेराव करेंगे। इसके साथ ही सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया जाएगा। पूरे प्रदेश में ठेकेदार अकेले नहीं हैं। उन्होंने कहा कि ठेकेदारों की वजह से सैकड़ों परिवारों का चूल्हा चलता है। ये सभी एक साथ सड़क पर उतर आएंगे। ठेकेदार अपने वाहनों के साथ इस विरोध प्रदर्शन में शामिल होंगे। इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री के गृह जिला मंडी से होगी। ठेकेदारों का विरोध प्रदर्शन तेज होगा। जब तक सरकार इस निर्णय पर अपना पक्ष नहीं रखती तब तक अभियान जारी रहेगा। भविष्य में बर्फबारी होती है, इसे हटाने में ठेकेदार सरकार की मदद नहीं करेंगे और न ही किसी भी विकासात्मक कार्य में हिस्सा लेंगे। भाजपा से दूर चल रहे सदर मंडी से भाजपा के विधायक अनिल शर्मा ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के खिलाफ मोर्चा खोला है। उन्होंने कहा, अगर मंडी सदर की जनता का इसी तरह से तिरस्कार किया गया तो आने वाले विधानसभा में यहां की जनता सरकार को खूब सबक सिखाएगी।
भाजपा से दूर चल रहे सदर मंडी से भाजपा के विधायक अनिल शर्मा ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के खिलाफ मोर्चा खोला है। उन्होंने कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री जनता के बीच भ्रम की स्थिति पैदा कर रहे हैं और आने वाले चुनावों में मंडी सदर की जनता प्रदेश सरकार को सबक सिखाएगी। अनिल शर्मा ने जारी एक बयान में कहा कि बीते रविवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सदर विधानसभा क्षेत्र के तहत आने वाले तवारफी गांव के पास इंडस्ट्रियल एस्टेट का शिलान्यास किया। इसके बाद उन्होंने अपने गृह क्षेत्र सराज के बाखली में रोपवे का शिलान्यास करने के बाद जनसभा को संबोधित किया। यहां कुछ लोगों ने सी एम के समक्ष पंडोह क्षेत्र के विकास को लेकर कुछ मांगे रखी, जिस पर मुख्यमंत्री ने लोगों पर यह तंज कसा कि आपका विधायक तो यहाँ पर है नहीं और आप मांगे रख रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री की ऐसी बातों से जाहिर हो रहा है कि वे लोगों के बीच सिर्फ भ्रम की स्थिति पैदा करने के लिए ऐसा कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार ने मंडी सदर की अनदेखी की है और सरकार को इसका सबक जनता आगामी विधानसभा चुनावों में जरूर सिखाएगी।
चलते चलते में नजर डालेंगे कुछ और बड़ी खबरों पर।
बद्दी में कुल्लू की युवती से चाकू की नोक पर बलात्कार, ड्यूटी से घर जाते वक्त आरोपी ने रास्ते से उठाया। डहर में सतलुज में शराब की तलाश, पुलिस ने नदी में उतारे गोताखोर, अभी तक कोई सुराग नहीं। बी बी एन में पुलिस ने पकड़ी चौबीस पेटी अवैध देशी शराब, चंडीगढ़ से नालागढ़ पहुंचाई जा रही थी सप्लाई। और चंबा पठानकोट एन एच पर आधा किलो चरस संग दबोचे दो युवक, अदालत ने पुलिस रिमांड पर भेजे तस्कर।
आज के न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। रात नौ बजे देखना ना भूलें शिमला से हमारा विशेष लाइव प्रसारण।